अंग्रेजी सीखने का बेस्ट तरीका। आज की इस वीडियो में इन सभी शब्दों का प्रयोग सीखेंगे, कैसे प्रयोग किया जाता है, सेंटेंसेस इससे कैसे बनाया जाता है। Use of no use, no use का मतलब है कोई फायदा नहीं, मतलब कोई काम करने का कोई फायदा नहीं है। जैसे it is no use plus V four plus object होगा। जैसे यहाँ रुकने का कोई फायदा नहीं है, तो सेंटेंस बनेगा it is no use staying here, it is no use staying here, यहाँ रुकने का कोई फायदा नहीं है। पत्र लिखने का कोई फायदा नहीं है, it is no use writing a letter, it is no use writing a letter, पत्र लिखने का कोई फायदा नहीं है। मैच खेलने का कोई फायदा नहीं है, it is no use playing the match. तुमसे बात करने से कोई फायदा नहीं है, it is no use talking to you. तो ऐसे ही सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं नो यूज की मदद से। Use of give away, give away का मतलब होता है बांटना, कोई भी चीजों को बांटना, जैसे मिठाई बांटना, कपड़े बांटना, पैसे बांटना, कोई भी चीजें बांटना। जैसे subject, helping verb, give away, tense के अनुसार ये गिव बदल जाएगा क्योंकि गिव वर्ब है और ये टेंस के अनुसार चेंज किए जाएंगे। वो मिठाइयां बांट रहा है, तो सेंटेंस बनेगा he is giving the sweets away, he is giving the sweets away, वो मिठाइयां बांट रहा है। रवि किताब बांटेगा, Ravi will give the book away. तुम पैसे बांटोगे, you will give money away. तो ऐसे सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं। गिव अवे मतलब बांटना। So as to, so as to का मतलब है ताकि, ताकि के लिए सो that भी होता है, लेकिन यहाँ पर हम सो एज टू का प्रयोग करेंगे। जैसे सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट और इसके बाद सो एज टू आएगा और इसके बाद जो वर्ब आएगा वो we one में आएगा, इसके बाद एक ऑब्जेक्ट आएगा। जैसे मैं बाजार गया ताकि एक नया मोबाइल खरीदूं, तो सेंटेंस बनेगा I went to market so as to purchase a new mobile. वो अंग्रेजी सीखता है ताकि एक अच्छा नौकरी मिल सके, तो सेंटेंस बनेगा he learns English so as to get a good job. So as to के बाद जो भी वर्ब आएगा we one में आएगा, जैसे गेट, जैसे परचेज। तो ऐसे ही सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं।
नथिंग बट, नथिंग बट का मतलब है ही, यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन सेंटेंस में कैसे प्रयोग होगा वो देखते हैं। जैसे वहां पानी ही पानी था, तो बीच में ही लिखा हुआ है, पानी पानी दो बार लिखा हुआ है, तो सेंटेंस बनेगा there was nothing but water there. वहां पानी ही पानी था, मतलब बहुत सारा पानी था। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि पानी ही पानी था, बहुत ज्यादा पानी था। यहाँ स्कूल ही स्कूल है, there is nothing but school here. यहाँ स्कूल ही स्कूल है, या इसे बोल सकते हैं यहाँ लोग ही लोग हैं, there is nothing but people here. तो ऐसे ही सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं नथिंग बट की मदद से। Feel like, feel like का मतलब है मन करना, कोई भी काम करने का मन करना, जैसे सोने का मन करना, पढ़ने का मन करना, खाने का मन करना। सेंटेंस बनेगा मेरा बाइक खरीदने का मन कर रहा है, I feel like purchasing a bike. यहाँ पर देखिए फील लाइक के बाद जो भी वर्ब आएगा वो we four में आएगा, मतलब जेरंड रूप में आएगा। जैसे रवि को उससे मिलने का मन कर रहा है, Ravi feels like meeting him. तो सेंटेंसेस आप ऐसे ही कई सारे बना सकते हैं। सिंगुलर वर्ब रहेगा तो यहाँ पर आपका सब्जेक्ट बेस सिंगुलर रहेगा, प्लुरल सब्जेक्ट रहेगा तो वर्ब यहाँ पर फील यूज किया जाएगा। मतलब ही she it के साथ कोई नाउन के साथ आप फील्स यूज करेंगे और आई we you they के साथ आप यूज करेंगे feel. In order to, in order to का मतलब है के लिए, के लिए के लिए हम प्रयोग करते हैं टू प्रयोग करते हैं, फोर प्रयोग करते हैं, लेकिन यहाँ पर इन ऑर्डर टू लिखा हुआ है, इसके लिए भी प्रयोग करते हैं के लिए। जैसे subject verb object plus in order to plus V one plus object होगा। वो अमीर बनने के लिए कड़ी मेहनत कर रहा है, तो सेंटेंस बनेगा he is working hard in order to become rich. Become rich मतलब अमीर बनना, इन ऑर्डर टू मतलब के लिए। मैं अंग्रेजी बोलने के लिए रोज अभ्यास करता हूँ, I practice daily in order to speak English. I practice daily in order to speak English. मैं रोज अभ्यास करता हूँ अंग्रेजी बोलने के लिए। लीड टू, लीड टू का मतलब है ले जाना। जैसे आप एग्जांपल से समझ पाओगे, subject lead to plus object. यह सड़क स्टेशन की ओर जाती है, मतलब यह सड़क स्टेशन ले जाती है। तो सेंटेंस बनेगा this road leads to the station. जहां पर हम लीड टू का प्रयोग करते हैं, ये टेंस के अनुसार लीड्स करना पड़ जाता है। वहां पर हम शायद तो गोज टू का भी प्रयोग कर सकते हैं, बट स्पीकिंग में ज्यादा प्रयोग लीड टू का किया जाता है, तो जो भी आपको इजी लगे गोज टू या लीड्स टू, उससे आप प्रयोग कर सकते हैं। इस तरह के खाना मतलब इस तरह के भोजन मोटापे की तरफ ले जा सकता है। तो सेंटेंस बनेगा this type of food may lead to obesity. तो सेंटेंसेस ऐसे ही बना सकते हैं लीड टू की मदद से। गिव अप, गिव अप का मतलब है हार मानना, कोई भी चीजों में कोई भी काम में हार मान जाना। सेंटेंस में आपका subject give up plus object होगा। वो इस काम में हार मान गया। He gave up in this work, he gave up in this work, वो इस काम में हार मान गया। मैं कभी नहीं हार मानूंगा। I will never give up, I will never give up, मैं कभी हार नहीं मानूंगा। तो सेंटेंसेस आप बना सकते हैं। वुड you, would you का मतलब है कोई काम करना चाहोगे, कोई काम करना चाहोगे मतलब वुड you का प्रयोग करेंगे। Would you like to plus V one plus object plus question mark होगा। एग्जाम्पल है, क्या तुम पानी पीना चाहोगे? Would you like to drink water, would you like to drink water, क्या तुम पानी पीना चाहोगे? क्या तुम खाना खाना चाहोगे? Would you like to eat food, would you like to eat food, क्या तुम खाना खाना चाहोगे? तो ऐसे ही सेंटेंसेस हम बना सकते हैं कई सारे वुड के मदद से। Is use to, इसका मतलब है आदत है, कोई काम करने की आदत है। जैसे subject plus is am are plus use to plus V four plus object है। उसे शराब पीने की आदत है। He is used to drinking wine, he is used to drinking wine, उसे शराब पीने की आदत है। उन लोगों को चाय पीने की आदत है, तो सेंटेंस बनेगा they are used to taking a tea. तो सेंटेंसेस कोई भी काम करने की आदत होना, कोई काम की आदत होना, उसे आप is used to की मदद से बना सकते हैं। और इसके बाद जो वर्ब आएगा वो we four में आएगा। एट ऑल, एट ऑल का मतलब है बिल्कुल या थोड़ा, जिसे सेंटेंस में प्रयोग करते हैं। उसे यह बिल्कुल भी पसंद नहीं है। He doesn't like it at all, he doesn't like it at all, उसे यह बिल्कुल भी पसंद नहीं है। रवि बिल्कुल भी चाय नहीं पीता है। Ravi doesn't take a tea at all, Ravi doesn't take a tea at all, Ravi बिल्कुल भी चाय नहीं पीता है।
The way, the way का मतलब है जिस तरह से, जिस तरह से मतलब the way का प्रयोग करते हैं। The way plus sentence plus helping verb plus adjective आएगा। जैसे जिस तरह से वो बोलती हैं बहुत अट्रैक्टिव है, बहुत आकर्षित है, तो सेंटेंस बनेगा the way she speaks is very attractive, is so attractive. दोनों तरीके से बोल सकते हैं। जिस प्रकार से वो पत्र लिखता है अच्छा नहीं है, the way he writes a letter is not good. तो सेंटेंसेस जैसा भी होगा, नेगेटिव होगा तो नेगेटिव, पॉजिटिव होगा तो पॉजिटिव, दोनों तरीके से हम बना सकते हैं। बिलीव्ड, बिलीव्ड का मतलब होता है ऐसा माना जाता है। सेंटेंसेस देख लेते हैं। ऐसा माना जाता है कि रवि क्लास में सबसे तेज लड़का है, तो सेंटेंस बनेगा it is believed that Ravi is the most intelligent boy in the class. It is believed, ऐसा माना जाता है, ऐसा मानना है कि प्रिया सुंदर लड़की है। It is believed that Priya is a beautiful girl. यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा मानना है, इस पर हो जाएगा ऐसा मानना है। सेड सो, सेड सो का मतलब है ऐसा कहा जाता है, ऐसा कहा जाता है। It is said so plus that plus sentence होगा। ऐसा कहा जाता है कि भगवान एक है, गॉड is one, तो सेंटेंस बनेगा it is said so that God is one. God is one means भगवान एक है, ऐसा कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि अमन बहुत ईमानदार लड़का है, तो सेंटेंस बनेगा it is said so that Aman is a very honest boy. तो सेंटेंसेस ऐसे ही कई सारे बना सकते हैं सैड सो की मदद से। So guys, thanks for watching, that's all for today.